Hello friends, welcome back to Achieva English Learning Classes. So friends, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सिमिलर वर्ड्स पार्ट टू की। जैसा कि मैंने पिछली बार आप लोगों को पिछले वीडियो में बताया था पार्ट वन के बारे में, और जिसमें से आपने बहुत अच्छे मीनिंग्स कलेक्ट किए थे, उसी का आज हम दूसरा भाग लेके आए हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे कुछ और स्पेशल्स ऐसे वर्ड जो एक ही वर्ड को हम कई तरीक़ों से बोल सकते हैं, जिनको हम सिमिलर वर्ड मीन्स समानार्थी शब्द कहते हैं। सो फ्रेंड्स, बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले
अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें।
सो फ्रेंड्स, चलते हैं हम आज के सबसे पहले सिमिलर वर्ड की तरफ। तो हमारा आज का सबसे पहला सिमिलर वर्ड है सैड। इट मीन्स दुखी। जैसे कि बहुत लोग कहते हैं मैं आज दुखी हूँ, I am sad today. तो दुखी के लिए आप सैड ना यूज करके आप इसमें से कोई भी वर्ड यूज कर सकते हैं, जिसका मतलब होता है miserable, frustrated, depressed, distressed, unhappy, otherwise disappointed. इनमें से आप किसी भी वर्ड को यूज करके आप ये बता सकते हैं कि आप दुखी हैं। तो फ्रेंड्स, चलते हैं दूसरे वर्ड की तरफ। दूसरा हमारा सिमिलर वर्ड है स्केयर। स्केयर मीन्स होता है डरना, जिसको हम भय भी बोलते हैं। इसका सिमिलर वर्ड होता है fright, harass, fear, terrify, afraid. आप इनमें से कोई भी वर्ड यूज कर सकते हैं ये शो करने के लिए जिसका मीनिंग निकलता है डरना या भय। सो फ्रेंड्स, चलते हैं अगले वर्ड के लिए। अगला वर्ड है एंग्री। एंग्री का मतलब होता है क्रोध या तो गुस्सा। इसके लिए भी कई वर्ड्स आप यूज कर सकते हैं जिसमें बहुत ही स्पेशल मीनिंग्स देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि फ्यूरियस फर्स्ट है, fuming, upset, irate, livid, seething, annoyed. इन सभी में से आप किसी भी वर्ड्स को यूज कर सकते हैं क्रोध और गुस्से के लिए। सो फ्रेंड्स, हमारा अगला वर्ड है शॉक्ड। इट मीन्स भयभीत या आश्चर्यचकित हो जाना। इसके लिए भी कई अच्छे वर्ड्स आपको मिलेंगे, जैसे कि tongue tied, amazed, speechless, stunned, outraged, astonished. ये सभी वर्ड्स बहुत ही स्पेशल है जो हमेशा किसी परफॉर्मेंस के लिए ज़्यादा यूज होते हैं। कोई बहुत अच्छा डांस कर दिया जिसको कोई विश्वास नहीं कर सकता, इतना अच्छा डांस वो हो, तो उस सिचुएशन में हम बोल सकते हैं अमेज्ड, या तो स्पीचलेस, या तो एस्टोनिश्ड, या शॉक्ड के कोई भी मीनिंग्स आप यूज कर सकते हैं उस सिचुएशंस में। सो फ्रेंड्स, चलते हैं हम अपने अगले वर्ड की तरफ, और हमारा अगला वर्ड है इंटरेस्टिंग। इंटरेस्टिंग का मतलब होता है रुचिपूर्ण या तो रोमांचक। आप लोगों को ये वर्ड बहुत ही सुना सुना लगता होगा, क्योंकि जब भी कभी इंडिया और पाकिस्तान का मैच होता है तो बोलते हैं अरे आज बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है इंडिया पाकिस्तान का, चलो देखने चलते हैं। सो, इस वर्ड के लिए भी कई सारे वर्ड्स ऐसे हैं जो बहुत ही स्पेशल हैं।
जैसे कि पहला है एक्साइटिंग, कैप्टिवेटिंग, थ्रिलिंग, एंटरटेनिंग या तो इंगेजिंग। इनमें से किसी भी वर्ड को आप यूज कर सकते हैं, जैसे दिस वॉज इंटरेस्टिंग मैच या फिर दिस वॉज एक्साइटिंग मैच या फिर दिस वॉज एंटरटेनिंग मैच, कोई भी वर्ड यूज कर सकते हैं और ये आपकी स्पीकिंग को बहुत ही बहुत ही इम्प्रूव कर देगा। सो फ्रेंड्स, चलते हैं हम अपने अगले वर्ड की तरफ। तो हमारा अगला वर्ड है फ़नी। फ़नी का मतलब होता है हंसाने वाला, जिसको हम मजाकिया भी बोलते हैं। बहुत से ऐसे मूवीज़ होते हैं जिसमें हम बहुत ही मज़े करते हैं, हंसते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं कपिल शर्मा का शो, जिसमें बहुत ही फ़नी टाइप के जोक्स मारे जाते हैं या फिर बातें बोली जाती हैं जिससे लोग हंसते हैं। इसमें भी कई सारे वर्ड्स बहुत ही स्पेशल है, जैसे पहला है कॉमिकल, नेक्स्ट है हिलोरियस या फिर ह्यूमरस, म्यूजिंग है और लाफेबल है। इनमें से किसी भी वर्ड्स को आप यूज कर सकते हैं। बहुत सी मूवीज़ होती हैं जो कॉमिकल होती हैं या तो हिलोरियस होती हैं। हॉलीवुड में ज़्यादातर ये वर्ड यूज किया जाता है। तो हमारा अगला वर्ड है सैड। सैड से का सेकेंड फॉर्म है और सैड का मतलब होता है कहा या तो बताया या तो जवाब दिया या तो उत्तर दिया। इसके कुछ सिमिलर वर्ड्स हैं जैसे कि exclaimed, replied, responded, stated, told. For example, मैंने कहा तुम जाओ, I said you to go, तो वहाँ यूज कर सकते हैं I exclaimed to go, otherwise I responded to go, I stated to go, I told to go, कोई भी वर्ड यूज कर सकते हैं। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है हमारा न्यू। न्यू का मतलब होता है नया या तो आधुनिक या तो इस ज़माने का, मॉडर्न ज़माने का बोलते हैं। जैसे कि इसके भी कुछ सिमिलर वर्ड्स हैं जैसे contemporary, current, recent, latest, modern. बोलते हैं ना ये अभी जो चल रहा है समय वो मॉडर्न एज है। और कभी भी कोई भी चीज़ जो नई कंपनी से बाहर आती है उसको बोलते हैं लेटेस्ट डिज़ाइन या तो लेटेस्ट चीज़ है। तो इस तरह के वर्ड्स आप यूज कर सकते हैं न्यू के लिए। सो हमारा आज का आखिरी वर्ड है स्टार्ट, जिसका मतलब होता है शुरू करना या प्रारंभ करना। इसके लिए भी आप सिमिलर वर्ड यूज कर सकते हैं, तीन ही है, ज़्यादा नहीं है। दो स्पेशली यूज किया जाता है जिसमें से है बिगिन और कॉमेंस। लॉन्च तो किसी बड़ी टेक्निकल चीज़ों के लिए यूज किया जाता है, जैसे कि मिसाइल हो गई या फिर कोई भी टेक्निकल फील्ड से रिलेटेड हो। सो इसमें से आप किसी भी वर्ड्स को यूज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप कि इस वीडियो से आप काफ़ी कुछ सीखेंगे और ये बहुत यूज़फुल वीडियो भी होगा आपके लिए, जिससे आपकी वर्ड पावर और आपकी वोकेबलरी अच्छे से इम्प्रूव होंगी। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Have a good one. आपका दिन शुभ हो।